Good morning dear students आज का हमारा सब्जेक्ट है इंग्लिश ओके स्टूडेंट्स तो इंग्लिश में आपको ओपन करनी है आपकी सनशाइन डन और आपको ओपन करना है students page number seventy two yes ये वाला पेज ये कौन सा लेटर है? Yes letter G capital letter G and small letter G तो चलो आज हम वही वर्क करते हैं। सो now students आपकी सनशाइन में भी ऐसे ही डॉट्स दिए हैं ना। देखो ये है कैपिटल जी एंड नीचे है स्मॉल लेटर जी डन तो आपको क्या करना है स्टूडेंट्स वो डॉट्स को सिर्फ़ आपको ट्रेस ही करना है ओके तो चलो हम करते हैं ना, हमने ऑलरेडी सी डब्ल्यू की बुक में ये कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर ऑलरेडी कर लिया है राइट तो अभी हम ये ट्रेसिंग ही करते हैं सिर्फ़ राइट तो चलो तो कैपिटल लेटर जी आपको करना है। पहले आपको करने हैं कर्व डन स्टूडेंट्स यहाँ तक आपको ऐसे कर्व करना है ओके यहाँ तक कर्व किया, फिर आपको यहाँ पर कर देनी है स्लीपिंग लाइन डन तो ये है capital letter G done but students जो हमने सी डब्ल्यू की बुक में किया था लेटर जी वो तो ऐसे नहीं था। वो कैसे था? हमने पहले कर्व किया था, ऐसे फिर स्लीपिंग लाइन की थी और स्टैंडिंग लाइन की थी राइट तो ये लेटर ही सही है आपको कैपिटल लेटर जी आपकी बुक में ऐसे ही लिखना है, ये ही राइट मेथड है। बट हमारी जो सनशाइन की बुक में है, वो ऐसे ट्रेसिंग दी है, ऐसे डॉट्स दिया है तो हमको सिर्फ़ ट्रेस ही करना है तो हम जैसे डॉट्स दिए हैं वैसे ही ट्रेस करेंगे राइट बट अगर सही मेथड है तो ये है राइट आपको ऐसे ही करना है जी। नाउ चलो, अभी हम नेक्स्ट वन करते हैं। पहले हम कर देंगे कर्व और कर्व स्टूडेंट्स आपको ऐसे यहाँ तक लेके जाना है। डन और फिर आपको कर देनी है sleeping line so capital letter G और जी फॉर क्या होता है? यस जी फॉर गर्ल हमारी सनशाइन की बुक में कई सारे वर्ड्स है। So G for girl done तो चलो अभी हम नेक्स्ट वन करें। तो चलो पहले क्या करना है स्टूडेंट्स पहले हम कर देंगे इसे कर्व डन। और यहाँ पर ऐसे करना है sleeping line. So capital letter G, G for gate, G for gate. और जी की साउंड क्या होती है? यस, ग। तो हम कैसे बोलेंगे? जी फॉर ग, ग, गेट। डन। ओके स्टूडेंट्स, चलो अभी हम कैपिटल लेटर कर लिया, अभी हम स्मॉल लेटर्स करेंगे। तो चलो स्मॉल लेटर्स जी कैसे करना है? यस, पहले आपको करना है स्टूडेंट देखो कर्व, डन, कर्व कर दिया। फिर स्टैंडिंग लाइन करके आपको वहीं से कर्व कंटिन्यू करना है। देखो हुआ। So small letter G, G for goat, G for goat, done. अभी चलो हम नेक्स्ट वन करते हैं, राइट। तो सबसे पहले आपको करना है कर्व, डन। और कर्व हो जाए उसके बाद आपको करनी है स्टैंडिंग लाइन और वहीं से आपको ऐसे कर्व कर देना है। बन गया ना स्मॉल लेटर जी। चलो अभी हम फिर से करते हैं ताकि आपको अच्छे से आ जाए। तो पहले हम क्या करेंगे? यस, पहले हम करेंगे कर्व, डन। फिर हम कर देंगे यहाँ पर स्टैंडिंग लाइन करी और देखो यहीं से आपको ऐसे कर्व बनाना है। डन स्टूडेंट्स। सो ये बन गया स्मॉल लेटर जी, राइट। और, और जी के, जी, जी से जो भी लेटर स्टार्ट होते हैं वो भी आपको बोलने हैं, राइट। और स्टूडेंट्स उसके साथ आपको थोड़ा सा होमवर्क भी करना है। तो आपकी सनशाइन की बुक ओपन है तो उसमें आपको ओपन करना है पेज नंबर 73। तो ये पेज आपका होमवर्क है। बट स्टूडेंट्स आपको याद रखना है जब आप कैपिटल जी लिख रहे हो तो जैसे मैंने यहाँ पर बताया वैसे ही आपको यहाँ पर लिखना है, राइट। वो ही राइट मेथड है। ओके, सो अच्छे से अपना वर्क करना। Thank you.